गोली लगने से एक छात्रा की मौत हो गई है और संदिक्द परस्थती में इस छात्रा को गोली लगी है बीकॉंग फाइनल इयर की छात्रा थी निश्ठा चिनहट के देयाल रेजिडेंसी में गोली लगी है लोहिया अस्पताल में इलाज के दौरान इस छात्रा की मौत हो गई मौके से आदित्य पाठक मोनु कुमार नाम के दो शक्स जने हिरासत में लिया गया है मूल रूप से हरदोई की रहने वाली थी निष्ठा पुलिस विभाग में तैनात मकान मालिक भी पुलिस हिरासत में है देराज शराब पाठी में ये गोली चली थी हाला कि पूरी तरह से अभी वज़े क्या है वो स्पष्ट नहीं है लेकिन कडिया जोडी जा रही है देराज शराब पाठी थी जिसमें की गोली चली लेकिन किस ने चलाई किस लिए चलाई इस पर अभी स्पष्ट जानकारी नहीं है लेकिन विकॉम फाइनल एर की छात्रा निश्ठा जिसकी गोली लगने से मौत हो गई है संदिक परिस्थती में ये मौत हुई है पुलिस ने मौके से दो लोगों को हिरासत में लिया है जिनका नाम आदित्य पाठक और मौनु कुमार बताया जा रहा है इतना ही नहीं जो मकान मालिक है खुद भी पुलिस विभाग में तैनात है उसे भी पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया है पुछताच की जा रही है बहुत जल्दी वजय स्पष्ट हो जाएगी ऐसा दावा पुलिस की तरफ से किया जा रहा है लेकिन लखनव से ही एहम खबर यूपी सरकार अवैद नर्माण पर अवैद बुल्डोजर चला कर उसे ध्वस्त कर रही है हम आपको दो जगों की तस्वीरे दिखाते हैं ये तस्वीरे हैं बुलंड शेयर और फिरोजबाद की बुलंड शेयर में बीडिये ने अवैद रूप से बसाई जा रही है दो कॉलोनियों पर बुल्डोजर चलाया 20 बिगा और 8 बिगा शेत्रफल में ये अवैद कॉलोनिया काटी जा रही थी आरोप की मताबिक खुज़ा इलाके में NH91 बाइपास पर अवैद रूप से अवैद कॉलोनिया बसाई जा रही थी ओधर फिरोजबाद में स्मार्ट रोड चोड़ी करने के काम में बाधा बन रहे सामुदाइक शौचाले और बायोगेस फ्लांच को दुबस्त कर दिया गया पी डबलूडी की ओर से ये कारवाई की गई है दो तस्वीरे आपके सामने हैं बुल्डोजर कारवाई की गई है प्रशासन द्वारा बुलंड शेर और फिरोजबाद में प्रशासन का बुल्डोजर चला है और सीएम योगी की नाराजगी के बाद प्रशासने कमले में हलचल मची है लखनव में अधिकारियों की समनवे कमिटी बनी है इनके अधिकारियों की समनवे समिती बनाई गई है दिवाली तक शेहर के सभी गड़े खत्म होंगे ये दावा किया जा रहा है जिला अधिकारी लखनव ने एक नंबर भी जारी किया है जिस पर आम जनता अपने इलाकों के गड़ों की तस्वीर और लोकेशन शेहर कर सकती है आपको बता दे देवा रोड पर RSS की बैठक्स में गईब मुख्यमंत्री योगी आदतनात को सडकों पर मिले गड़े की नाराजगी के बाद लखनव में अधिकारीों की समनवे समिती बनाई गई है ये कमिटी आपस में कोडिनेशन स्थापित करने का काम करेगी अलग-अलग विभागों से जुड़े वो अधिकारी जुनकी जिम्मेदारी है कलेक्टिव रूप से की सडके गड़ा मुक्त रहें, ट्राफिक जाम ना लगे, लोगों को परिशानिया ना आए इसके लिए दिवाली तक सभी गड़े भर दिये जाएं, ये लक्षे रखा जाएं लखनव में मल्टिपल एजेंसीज हैं जो की रोड्स के निर्माड का और उनके रखरखाव का कारे करते हैं उनमें एक अंतर विभागिय कोडिनेशन जिला प्रिशासन के इस तर से किया जा रहा है सबसे पहले उन सभी सडकों का सरवे कराया जा रहा है जहां पर की गड़े हैं या जिनकी विशेश मरमत की आवशकता है उसका सरवे सम्मंदित एजेंसी कर रही हैं उसके अलावा इसके बाद जब अपनी कारियोजना बनाकर यहां पर प्रस्त करेंगे जिससे कि मानने मुख्यमंत्री जी द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं कि दीवाली से पहले सभी सडकों को चलने योगे गड़ा मुक्त किया जा सके उस अभियान में सभी एजेंसियों के साथ में वारता हो चुकी है उनके साथ मीटिंग हो गई है कारियोजना वो लोग बनाकर जल्दी से जल्दी अभी एक दो दिन में देंगे एक कंट्रोल रूम इस्थापित किया गया है जिसमें नंबर्स जारी हो रहे हैं ये numbers 9454416500, ये WhatsApp number है जो हम लोगों ने सर्कुलेट किया है. और गौतम बुद्नगर में इंटरनाशनल लेवल के दो बड़े आयोजन होने है. एक आयोजन तो आज से ही शुरू हो जाएगा. आज ग्रेट अनॉडा में इंटरेड शो का उध घाटन होना है. राश्पती दुरापदी मुर्मू इस ट्रेड शो का उध घाटन करेंगी और जबकि दूसरा बड़ा आयोजन कल से शुरू होगा. यह आयोजन मोटो जीपी बाइक रेस का है. जिसका आयोजन ग्रेट अनॉडा की बुद्धा सौकिट में होगा. ग्यारा टीम्स इस आयोजन में हिस्सा लेंगी और इन दोनों बड़े आयोजनों को लेकर गौतम अगर की पुलिस ने ट्राफिक अडवाईजरी भी जारी की है जो आज से 25 स्तंबर की रात 12 बज़े तक लागू रहेगी. तो नॉडा ग्रेटर नॉडा एक्सप्रेस वे पर कुछ समय के लिए बंद रखा गया है क्योंकि आज से दो बड़े आयोजन यहां पर होने जा रह ही है राश्पती द्रौपदी मुर्मूस का उद्गाटन करेंगी सीम योगी आदतनातिस दौरान मौजूद रहेंगे और कल से बुद्धा सरकिट में बाइक राइडर्स के लिए एक बड़ा आयोजन इंटरनाशनल मोटो रेस आयोजित किया जा रहा है इसके चलते नॉड पर कई जगा बन तो कभी रूट डाइवर्जन एक अलग ट्राफिक प्लान बनाये गया है ट्राफिक अड्वाइजरी लेकर ही आप अपने घर से बाहर निकले अगर आपको इस रास्ते से जाना है और गौतम बुद्नगर पुलिस की ये अड्वाइजरी आपके लिए काफी फायदे मन रहेगी इस अड्वाइजरी को लेकर अगर आप ध्यान रखेंगे तो यकीनन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप लखनव आगरा से नॉड़ा की ओर आ रहे हैं तो ये अ ग्रेटर नॉड़ा में 5 दिन बड़े आयोजन होंगे 21 से 25 सितंबर तक इंटरनाशनल ट्रेड शो का आयोजन तो 22 से 24 सितंबर तक मोटो जीपी बाइक रेस का आयोजन और सभी तरह के मालवाहक वाहनों की एंट्री पर रोक रहेगी दिल्ली से सभी मालवाहक वाहनों की ए सलाह दी गई है और आगरा से अलिगर होते हुए दिल्ली आने की अडवाईजरी जारी की गई है लोगों से मेट्रो सेवा का अस्तमाल करने की अपील की गई है कि वो मेट्रो का अस्तमाल करें अगर उनका रूट मेट्रो को सूट करता है इमरजनसी जूटी में तैनाद गा जाने वाली बसे जो हैं वो जेवर खुर्जा होकर निकलेंगी परिचौक से लखनव जाने वाली बसे धनकौर होकर गुजरेंगी बोटैनिकल गाडन सेक्टर 148 डेल्टा 01 मेट्रो से शटल बस मिलेगी और हेल्पलाइम नंबर भी जारी किये गए हैं उस पर भी फोन करके आ अपनी स्क्रीन पर फ्लाश कर रहे हैं और अब आपको सीदे लिए चलते हैं हमारी सेयोगी शीनम शर्मा हमारे साथ जुड़ रही हैं शीनम दो इंटरनाशनल लेवल के बड़े आयोजन नौइडा ग्रेट अनौइडा में होने जा रहे हैं आज से ट्रेंड शो की में रखते हुए बड़े लेवल पर इसका आयोजन किया गया है यूपी इंटरनेशनल ट्रेंड शो में इस वक्त मैं मौझूद हूँ और यहां की तस्वीर में आपको दिखाने जा रही हूँ क्योंकि अलग-अलग स्टॉल्स बनाए गए हैं दो हजार से ज्यादा एक्ज उकनोमी बनाने का जो लक्ष उत्तर प्रदेश सरकार ने रखा है उसे कैसे आगे बढ़ाना है उसी दिशा में कदम उठाते कोई लगातार जो है इस तरह के आयोजन किये जाते रहे हैं लेकिन ये क्यों खास है वो मैं आपको बता देती हूँ ये देखिए उत्तर प्रदे खाने की भी बात करेंगे फूट कोट भी होगा वो भी मैं आपको तोड़ी दिर में दिखाऊंगी फार्मा की बात कर ले मेडिकल साइस कितनी तरक्की कर चुका है उसका भी एक स्टॉल यहां पर लगा है ये देखिए आप जहां पर डिपार्दमेंट ऑफ मेडिकल हेल्थ फैमिली वेलफेर इससे पहले जो मैंने आपको दिखाया वो कल्चरल डिपार्डमेंट था इसके अलावा स्वच भारत मिशन उडान नाम से भी एक स्टॉल लगाया गया है यानि कि उस योजना को भी किस तरह से आगे बढ़ाना है वो उस दिशा में भी एक अदम है यहां पर हमारे साथ जो एक्मिली वेलफेर से हैं वो हमारे साथ मौझूद है अब बताइए आप कहां से आए हैं कहां से आपनी स्टॉल लगाया है अब कितना फाइदा मानते से आप इस khet का जो आयोजन होता है इस ते कितना वायर्स के लिए भी फायदेमंद और आप लोगों के लिए भी देगे मैं डॉक्टर लिकास इंदू अगरवाल हूं स्वास्विवाग को हैं प्रतिनेते तो कर रहा हूं इस तरीके की जो पॉब्लिक और पॉब्लिक प्राइबेट जा रहे हैं डैन जो हमारा डाइलिसिस सर्विसेज है वो भी हम पॉब्लिक प्राइबेट पार्टर तो यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे जो हमारे प्रॉस्पेक्टिव इंवेस्टर्स हैं उनको यह पता जल सकता है कि किन स्कीम में सरकार इंट्रेस्टेट इंवे जगा जगा पर बनाए गए हैं ताकि अगर कोई दिक्कत होती है तो लोग यहां पर आएंगे क्योंकि टाइमिंग की बात करूं में आस था तो टाइमिंग जो सुबह की टाइमिंग है वो सिर्फ बिजनेस परपल्स के लिए रखी गई है बी टू बी और बी टू सी दोनों तरह का बिजनेस यहां पर होने वाला है यानि कि कंजूमर के लिए भी फादेमन्द है और जो लोग बिजनेस करते हैं यानि कि जो उद्यमी है चोटे-चोटे उनके लिए फादेमन्द है आगे बढ़ते हैं अगला स्टॉल यह आप देखिए डिपार्डमेंट आफ वोट हर एक डिस्टिक का अपना एक खास प्रोडक्त होता है खाने की चीजों की हम बात करें क्योंकि फूट प्रोसेसिंग डिपार्डमेंट के में पास थी तो मैं खाने की बातों कैसली जिक्र कर रही हूं आपने देखा होगा कि अलग-अलग जगों की एक खास तरह की मिठाई पर देखने वाली है यहां पर देखिए गाजयबाद डेवेल्ब्मेंट अथॉरिटी की तरफ से भी एक स्टॉल लगाया गया है यानि कि जो गाजयबाद के प्रॉडक्ट है उन्हें भी अब ना सिर्फ उत्तर प्रदेश में पहचान मिलेगी बलकि उत्तर प्रदेश के अल कहा जा रहा है कि साथ देशों के लगभग यहां पर बायर्स पहुंचने वाले हैं इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश में अगर बढ़ेगा जाहिर है कि वन ट्रिलियन एकोनोमी बनाने का जो लक्षे है सरकार का उसे एक रफ्तार मिलेगी कुछ लोगों से हम बात कर ले में ये आवास सेहरी नियोजन विभाग का ये पंडाल है जिसमें गाजियाबाद, मेरट, मुझभफर नगर, हापोड, पिल्कुआ, बुलंसर और आवास विकास विभाग के इस्टाल लगे हुए हैं सभी लोगों ने मुख्य तोर पे वो ये प्रदर्शित की हैं जो जनोप लोगी है जिनमें निर्धन लोगों को या एफोर्डेबल हाउसिंग का डिस्प्ले है, प्रधान मंतरी आवास ये उजना का डिस्प्ले है, हम लोगों के यहां लगबग साड़े 3,000 आवास बन रह हैं, आवंटन सभी के लिए हो गया और जल्दी हम उनको पजेसान दे लेंगे, ठीक है, तो अगर आप आवास की खोर्ज में हैं, यानि कि आप रहने के लिए, अगर कोई हाउसिंग से लेटेड आपको प्रॉब्लम है, तो वो भी आप पहुंच सकते हैं, बुलन शहर को लिए चलती हूँ, क्योंकि दूसरी तरफ फूड कोट भी कहा जा रहा है कि उस तरफ फूड कोट है, और उसे भी हम थोड़ा एक्स्प्लोर कर लेते हैं, क्योंकि आयुष डिपार्टमेंट, आप देखिए जो आयुर्वेद है, उसका कितना महत्व है, और जो उत्तर प्रदेश का है, आस्ता आवाज मिल रही आपको, जी जी बिल्कुल शीनम, हम देख रहे हैं कि आप एक एक करके सारे स्टॉल्स लिका रही है, उनसे जुड़ी बाते कर रही है, लोगों से पूछ रही है, योगा, योगा और आयुर्वेदा का जो महत्व है, व अपने स्टॉल के बारे में थोड़ा सा बताईए, ये स्टॉल आयुश विभाग उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से लगाया गया है, जिसमें कि हमारी जो पैथिया है, हाईरवेद, युनानी, होमियोपैथी, सित्धा, नैचुरोपैथिया और योगा, इसका एक माधियम से मिलने जा रही है, और आप विस्तार से दिखा रही है कि यूपी की जलक अलग-अलग शेत्रों, विभागों और उनके स्टॉल्स के माधियम से सामने रखी जा रही है, बहुत शुक्रिया शीनम, अपडेट के लिए, एक चोटा से ब्रेक का वक्त है, जल लोटि करेंगे कही मत जाएगा.